अगर आज हरियाणा ने अपने पराली को लगभग 85 परसेंट या तो खरीद लिया या उसको किसी और उपयोग में लाने लगे जिससे किसान को भी फायदा हो रहा है, तो हरियाणा में पराली जलना कम हुआ। आज पंजाब में आप देखिए, अभी जो रिपोर्ट हमारे पर्यावरण मंत्री ने दी है कि अगर 4000 जगह पे पराली जल रही है तो उसमें लगभग 3300 जगह पे पंजाब में जल रही है। अब इसके लिए अगर भगवंत मान जी और अरविंद केजरीवाल जी पंजाब के किसान को दोष देंगे तो मैं समझता हूं ये फिर अपनी असफलता छुपाने की कोशिश करेंगे। किसान क्या करेगा? मैं समझता हूं कि जब तक पंजाब के किसानों से भी और हर किसान से वो पराली जो डंठल है फसल कटने के बाद नहीं खरीदेंगे तो उससे जो नुकसान हो रहा है उसको रोकना मुश्किल हो जाएगा। और किसान की मजबूरी को समाप्त करने का एक ही रास्ता है कि उसकी पराली खरीदी जाए। इस प्रकार से उसकी आय भी बढ़े और देश के बाकी एनसीआर दिल्ली के लोगों की सांसों को आराम भी मिले।
ईशुदान गढ़वी का क्या कहेंगे?
हर पार्टी करती है, हर पार्टी अपने स्ट्रेटजी में जाती है। चुनाव लड़ना कुछ ऐसे आपत्तिजनक बात नहीं है, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने जिस प्रकार से दिल्ली को रुलाया है, जैसे आज पंजाब रो रहा है, मुझे नहीं लगता है कि गुजरात में या हिमाचल में आम आदमी पार्टी का खाता भी खुल पाएगा।
लेकिन आम आदमी पार्टी लगातार प्रॉमिसेस भी जनता से कर रही है। जिस तरीके से दिल्ली की जनता को तमाम फ्री सुविधाएं दी गई हैं, वो सुविधाएं वहां भी दी जाएंगी। क्या उम्मीद कर रहे हैं आप गुजरात में आम आदमी पार्टी?
दिल्ली को भी वादा किया था, वादा करने में थोड़ी आम आदमी पार्टी पीछे है। दिल्ली के वादे को देखें तो अब से चार साल पहले यमुना जी एकदम डुबकी लगाने लायक हो गई होती और उनका वादा रहे तो दिल्ली में पोल्यूशन नाम का कोई चीज़ नहीं होता। अगर उनकी वादा को सुने तो यमुना पे छठ हो रहा होता, अगर उनके वादा को सुने तो फ्लड के सारे नाले एकदम साफ होते। लेकिन सच्चाई ये नहीं, बिल्कुल उलट है। और ऐसे में अरविंद केजरीवाल की पार्टी का अगर उसको उठाने वाले अरविंद केजरीवाल थे तो आज मैं बताना चाहता हूं कि आम आदमी पार्टी के पतन के कारण भी अरविंद केजरीवाल जी ही बन रहे हैं।